बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? फ्रेंड्स, आज आपके साथ मैं white chicken karahi recipe share करने जा रही हूँ। इसके लिए टू टीस्पून मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, वन टीस्पून कुटी हुई हरी मिर्च, वन टेबल स्पून नमक, वन टीस्पून ज़ीरा और सूखा धनिया, one table spoon black pepper, छोटी इलायची और बड़ी इलायची का इस्तेमाल किया है। इसके साथ साथ मैंने 250 ग्राम के करीब दही लिया है, 250 ग्राम क्रीम और गार्निशिंग के लिए हरी मिर्च, लेमन और हाफ़ के जी के करीब मैंने चिकन लिया है। जी फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने अपना एक छोटा सा प्याज उसको क्रश करके उसको अच्छे से फ्राई करना है। आधा प्याली के करीब मैंने मतलब आधा प्याली मैंने इसमें ऑयल को डाल के अच्छे से प्री हीट किया और अपना ओनियन डाल के उसको अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। फ्रेंड्स, प्याज मैंने इसमें इस्तेमाल इसलिए किया है कि मुझे थोड़ी ग्रेवी ज़्यादा चाहिए। प्याज ऑप्शन है, यानी ओनियन इसमें ऑप्शन है, आप चाहें तो ओनियन का इस्तेमाल करें, चाहे तो ऐसे ही बना लें। उस कंडीशन में आपको पहले अदरक लहसुन के पेस्ट को फ्राई करना होगा, उसके बाद फिर बाकी के तमाम इंग्रेडिएंट्स इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप डालने होंगे। लेकिन मैंने चूँकि ओनियन को पहले फ्राई किया है, उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट है उसको अच्छे से फ्राई करना है। तकरीबन दो मिनट मुझे इन दोनों चीज़ों की भुनाई करनी है ताकि ये इन चीज़ों का कच्चापन ख़त्म हो जाए और अच्छा मज़ेदार खुशबूदार टेक्सचर आ जाए। यही इसकी बुनियाद है रेसिपी को अच्छा खूबसूरत मज़ेदार लजीज बनाने की कि अदरक लहसुन का पेस्ट किस तरह से आपको फ्राई करना है। तो अदरक लहसुन का पेस्ट मेरा फ्राई हो चुका है। इस कंडीशन में इसमें मैं अपना हाफ़ के जी चिकन डाल के इसको अच्छे से फ्राई करूँगी। मुझे सात से आठ मिनट तक इसकी चिकन की भुनाई करनी है। जब तक इसका अच्छा मुकम्मल खूबसूरत सा गोल्डन कलर नहीं आ जाता, मुझे मुसलसल इसमें चम्मच चला के इसको भूनना है, यानी कि एक दो मिनट के लिए भी मुझे इसको ब्रेक नहीं देना। यही तरीक़ाकार है। ये छोटे छोटे टिप्स हैं जो कि रेसिपी को अच्छा मज़ेदार और लजीज बनाते हैं कि किस तरह से इसको स्टेप बाय स्टेप इस रेसिपी को आप फॉलो करके इस तरह की रेसिपी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, तकरीबन चिकन मेरा मुकम्मल तौर पर भुनने के करीब है। बस इसको मुझे आठ मिनट मुकम्मल मुझे आठ मिनट के करीब इसको भूनना है, यानी दो मिनट मैंने अदरक लहसुन के पेस्ट को फ्राई किया है विद ओनियन और आठ मिनट के करीब मैंने चिकन को भूना है। उसके बाद मैंने इसमें इस कंडीशन में नमक डाल दिया। नमक का एक अच्छा मज़ेदार सा टेक्सचर है जो चिकन के साथ मिक्स हो जाएगा और बड़ा मज़े का फ्लफ़ी फ्लफ़ी किस्म का इसका टेस्ट आ जाएगा। अब नमक के बाद मैंने इसमें रोस्टेड ज़ीरा और सूखा धनिया, खुश्क धनिया उसको तवे पे मैंने रोस्ट करके ग्राइंड किया है, वो इसमें ऐड किया है।
अदरक लहसुन के पेस्ट के बाद मैंने इसमें डाला था चिकन और उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया नमक और फिर ये ब्लैक पेपर नमक और सॉरी, उसके बाद इसमें मैंने डाला है ज़ीरा और खुश्क धनिया। और दही को मुझे इसमें बीट करके अच्छे से डालना है। दही को कभी भी फुटकियों समेत नहीं डाला जाता। मैंने दही को अच्छे से बीट कर लिया है हैंड बीटर से और तकरीबन 250 ग्राम के करीब मैंने इसमें दही ऐड किया है, यानी एक पाव के करीब। दही को डाल के इसको अच्छे से मिक्स करके मुझे इसको दम पे रखना है, यानी कि इसको मुझे मज़ीद पाँच से सात मिनट और दम पे रखना है, बंद कर देना है इसको ताकि चिकन जो है अंदर से अच्छी तरह गल जाए। और ब्लैक पेपर इसमें मैं डाल चुकी हूँ। फ्रेंड्स, ये तमाम इंग्रेडिएंट्स स्टेप बाय स्टेप डाल के ही इसका एक फ्लेवर और मज़ेदार टेक्सचर आएगा। ये नहीं कि आप तमाम चीज़ों को एक साथ डाल के इसको दम पे रख दें और बुनाई कर लें, ऐसा नहीं है। दम पे रखने के बाद दही को अच्छे से, जब दही मेरा खुश्क हो गया है, मैंने इसको ओपन किया है अपने पैन को, तो मेरे पास ये वाली कंडीशन इसकी आ गई है चिकन की, ठीक है। देखें, कोई भी बोटी टूटी नहीं है, तमाम बोटियाँ जो हैं वो हड्डियों के साथ ही जुड़ी हुई हैं, लेकिन ये कंडीशन हो चुकी है, चिकन मुकम्मल तौर पर अंदर से गल चुका है। अब इस कंडीशन में मैंने इसमें वन टीस्पून कुटी हुई हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। ये ऑप्शन है, आप चाहें तो काट के डाल लें, चाहें तो कूट के डाल लें। अगर आपको हरी मिर्च का टेस्ट या फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप वन टेबल स्पून के करीब इसमें ब्लैक पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भुन चुकी है चिकन, दही भी मुकम्मल तौर पर भुन चुका है, ये दही कच्चा नहीं है। और अब इस कंडीशन में इसमें मैं अपनी क्रीम जो है उसको अच्छे से बीट करके वो ऐड करूँगी। फ्रेंड्स, ये मेरी टेट्रा पैक क्रीम है, तकरीबन एक पाव के करीब ही ये होती है, टू फिफ्टी ग्राम होता है एक पैकेट। आप चाहें तो घर की क्रीम भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने चूँकि बाज़ार की क्रीम इस्तेमाल की है, इसको मैं अच्छे से बीट करूँगी। इसको फ्रिज में रख के ठंडा करके फिर इस्तेमाल करें, कभी भी क्रीम को फ़ौरन इस्तेमाल नहीं करें, क्योंकि उन लोगों ने कभी स्टोर वगैरह पे फ्रिज में होती है, कभी बाहर होती है, तो इसलिए जब भी क्रीम को इस्तेमाल किया जाए तो इसको अच्छे से बीट करके ही इस्तेमाल करना चाहिए। इसको मैं क्रीम को इसमें ऐड करके तकरीबन चार से पाँच मिनट इसकी मुकम्मल और भुनाई करूँगी। तो जब मेरी ये भुनाई मुकम्मल हो जाएगी, यानी क्रीम चिकन के साथ अच्छे से इसका एक फ्लेवर और टेक्सचर आपस में मिक्सअप हो जाएगा, तब मैं इसकी गार्निशिंग करूँगी। बहुत ही लजीज, मज़ेदार और डिलीशियस किस्म की ये रेसिपी है। आ, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको ज़रूर फॉलो करें। मेरी मैं रेसिपी को डिश आउट कर चुकी हूँ, मुकम्मल तौर पर रेडी है। फ्रेंड्स, इसके साथ साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। Thank you, अल्लाह हाफिज़। Keep watching my channel. My creamy chicken मुकम्मल तौर पर रेडी है।